Good morning CLASS 6. आज हम चैप्टर पढ़ेंगे हनी स्केल का, हनी स्केल का chapter number 8, A Game of Chance part second. जैसा कि हमने पिछली क्लास में पढ़ा कि किस प्रकार से आप, क्या आपने कभी अपने भाग्य को एक लकी डिप, लकी डिप ने अपने भाग्य को आजमाने के लिए आप, आपने आजमाया और क्या आपने कभी उस गेम को जीता और other such game of chance और या इस प्रकार के किसी भी गेम को खेलने में आपने कोई चांस, अवसर प्राप्त किया। Do you like such games और क्या आप इस प्रकार के गेम को खेलना पसंद करते हैं। इसकी स्टोरी के इससे पहले हम पिछली क्लास में जैसा कि हमने फर्स्ट पार्ट में ये पढ़ा कि एक वृद्ध सज्जन, एक ओल्ड मैन होता है, वह पचास पैसे देकर के वह छः चक्र उठा लेता है, है ना, और फिर उसने उन पर लिखी संख्या को जोड़ लिया, जिसका, जिस पर जो नंबरिंग जो लिखी हुई थी वो नंबरिंग जो उसकी टोटल थी वह हुई उसकी फिफ्टीन। फिर उसने क्या किया, फिर उसे वो पंद्रह संख्या वाली वो वस्तु मिल गई और उसकी यह आर्टिकल जो था, आर्टिकल मीन्स वस्तु, और वह आर्टिकल था वह एक बहुत ही ब्यूटीफुल, जिसको वॉच कहेंगे, वह ब्यूटीफुल वॉच थी, बहुत ही सुंदर घड़ी थी। अब क्या था कि उस ओल्ड मैन को उस ओल्ड क्लॉक की, उस ओल्ड क्लॉक की उसको आवश्यकता नहीं थी, वह उस घड़ी को खरीदना नहीं चाहता था। तभी दुकानदार ने उस पर उपकार करते हुए उससे कहा कि वह उसी घड़ी को वापस पंद्रह रुपए में खरीद लेगा और उसके बदले में उसे पंद्रह रुपए दे देगा। अब क्या हुआ, इस बात को सुनकर के वृद्ध व्यक्ति बहुत अधिक खुश हुआ और वह पंद्रह रुपए, पंद्रह पैसे लेकर अपने घर चला गया। तभी फिर क्या होता है कि एक बालक ने, जो कि मुझसे भी छोटा है, छोटा होता है, है ना, रसीद से भी छोटा एक बालक होता है, जो कि अपनी किस्मत को आजमाने के लिए उस शॉप पे आता है और उसने क्या किया, उसने पच्चीस पैसे, पच्चीस पैसे के पच्चीस पैसे लगा कर के और उसने एक, उसे पच्चीस पैसे लगाए उस गेम में, तो उसे एक कॉम्ब मिला। ठीक है, अब दुकानदार ने तो, जब उसने कॉम्ब को ख़रीद लिया उस छोटे से बालक ने, तो दुकानदार ने तो उस उस प्रक्रिया को देख करके, प्रतिक्रिया को देख करके न तो वह खुशी हुआ और न वह उदास और दुखी ही दिखाई दिया। फिर उसने क्या कहा, उसने बालक से, उस छोटे लिटिल बॉय से कहा कि या तो तुम इस कॉम्ब को पच्चीस पैसे में तुमने उसने बालक से कहा कि पच्चीस पैसे में मैं इसे वापस खरीद लूँगा। बालक ने दूसरा चांस लिया, फिर इस बार उसे तीन रुपए का क्या मिला? तीन रुपए का उसको एक फाउंटेन पेन मिला। ठीक है, फिर तीसरे प्रयास वापस फिर उसने क्या किया? अब उसको लालच आने लग गया मनी मन में, तो एक अटेम्प्ट किया, दूसरा अटेम्प्ट किया, फिर वह तीसरा अटेम्प्ट करने का भी प्रयास करता है। और जब तीसरा प्रयास उसने किया तो उसने पच्चीस रुपए वाली एक रिस्ट वॉच यानी हाथ में कलाई पे बांधने वाली घड़ी उसको प्राप्त हुई। जब उसने एक बार फिर उसके बाद क्या है, फर्स्ट अटेम्प्ट किया, सेकंड किया, थर्ड भी कर लिया, फिर उसको मन में और लालसा बढ़ जाती है, वो सोचता है कि क्यों ना एक बार फिर भाग्य को आजमा लिया जाए। तभी वह लिटिल बॉय जो होता है पुनः एक बार प्रयास करता है, ट्राई करता है, और तब उसे फिर दस रुपये से अधिक मूल्य का एक टेबल लैम्प जो होता है वह उसे प्राप्त होता है, जिसकी प्राइस क्या होती है, दस रुपये से भी अधिक होती है, वह टेबल लैम्प फिर प्राप्त करता है। अब क्या होता है, वह लिटिल बॉय जो होता है बहुत खुश होता हुआ, मुस्कुराता हुआ, क्यों मुस्कुराता हुआ वापस वहाँ से लौटता है, क्योंकि वहाँ से काफ़ी नगद जो है उसको पैसे वहाँ उस उन सभी वस्तुओं के प्राप्त हो जाते हैं। तो इसी स्टोरी को ध्यान में करते हुए, इसको कंटिन्यू रखते हुए अब हम आगे अपना इसी का the game of chance का पार्ट नंबर पढ़ेंगे सेकेंड। पेज नंबर पढ़ेंगे वन हंड्रेड वन और point number seven. I wanted to try my luck. अब क्या था कि मैं अपने भाग्य को आजमाना चाहता था। लक मीन्स भाग्य, अपनी किस्मत को मैं भी आजमाना चाहता था, क्योंकि मेरे द्वारा ये देखा गया कि ओल्ड मैन ने भी प्राप्त किया, उस लिटिल बॉय ने भी काफ़ी कुछ नगद रुपए और प्राप्त किए, तो मेरे मन में भी प्राप्त करने की और गेम को आजमाने की मेरे मन में भी इच्छा प्राप्त हुई। तो मैंने क्या किया, I wanted to try my luck too, T double O two, तो मैंने भी अपने लक को, अपने भाग्य और किस्मत को आजमाने का प्रयास किया। I looked at भैया, तभी भैया जो कि उनके साथ सर्वेंट थे, जो कि उनके घर पे काम किया करते थे, उन सर्वेंट भैया की ओर मैंने यानी रसीद ने देखा। ही एनकरेज मी, तभी उन्होंने क्या किया, मुझे एनकरेज किया। मी मने किसको, रसीद को, और प्रमोटेड करना, एनकरेज मने प्रमोटेड करना, प्रोत्साहित करना। तभी उस भैया ने, उस सर्वेंट भैया ने मुझे प्रोत्साहित किया। I paid fifty पैसे एंड टुक सिक्स डिस्क। अब मैंने क्या किया, मैंने फिफ्टी पैसे दिए and six took six disc, और मैंने छः चक्रियाँ प्राप्त की। डिस्क मने चक्री प्राप्त करना। My luck was not too good. अब क्या हुआ कि मेरे लक जो थे, मेरे भाग्य जो थे, वो बहुत अधिक अच्छे नहीं रहे। आई गो टू पेंसिल्स, और उससे मैंने क्या प्राप्त की, मैंने दो पेंसिल प्राप्त की। The shopkeeper bought them from me from twenty five पैसे। अब तभी वो शॉपकीपर जो कि गेम को आ, खेलने का चांस देता है सभी को, उसने बोट मैंने खरीद लिया। देम ने उनको ट्वेंटी फाइव पैसेस में उन पेंसिलों को वापस खरीद लिया। फिर क्या होता है? I tried again. अब मेरे मन में क्या हो गई? मेरे मन में लालसा जा, जागृत हो गई कि जब उस ओल्ड मैन को भी अच्छा प्राप्त हुआ, उस लिटिल बॉय को भी प्राप्त हुआ, तो हो सकता है शायद अगली बार मुझे भी अच्छा मिल जाए। तो I tried again. तो फिर मैंने क्या किया? मैंने वापस पुनः कोशिश की। This time I got a bottle of ink. और इस बार मैंने क्या प्राप्त किया? A bottle of ink. Ink से भरी हुई, स्याही स्याही से भरी हुई एक बोतल थी, मैंने उसको पाया। ऑल्सो ऑफ लिटिल वैल्यू। अब जिसकी भी क्या थी, ऑल्सो मैंने भी, जिसकी भी वैल्यू जो थी बहुत कम थी। लिटिल वैल्यू मीन्स बहुत कम उसकी वैल्यू थी, उसकी प्राइस जो थी बहुत कम थी। The shopkeeper bought that too for twenty five paise. अब क्या किया, अब शॉपकीपर ने वो भी मुझसे कितने पैसे में खरीद ली? ट्वेंटी फाइव पैसे में मुझसे वापस खरीद ली। I took a chance for the third time. अब क्या हुआ, मेरा मन माना नहीं और रसीद रसीद का मन माना नहीं और उसको फिर लालसा बढ़ गई। शायद हो सकता है कि फर्स्ट अटैम्प्ट में नहीं, सेकंड में भी नहीं, तो हो सकता है कि थर्ड अटैम्प्ट में करूं तो मुझे इससे कुछ अच्छा प्राप्त हो जाए। तो I took a chance for the third time. तो इसलिए मैंने अपने थर्ड टाइम का भी प्रयास, अटैम्प्ट जो मेरे था वो मैंने प्रयास जारी रखा। Still luck was not with me. और अब क्या था, स्टिल मैंने अगेन, अने again luck was not with me. अब फिर भी और दोबारा भी या फिर भी वो जो लक और भाग्य और जो किस्मत जो थे वो अब मेरे साथ अब भी नहीं थे। पॉइंट नंबर एट पढ़ेंगे। I had hope of winning a big prize. I continue to try my luck again and again. वो क्या था, वो हाँ हिम्मत नहीं आ रहा, एक बार दो बार तीसरी बार भी उसने किया, अब वह सोचता नहीं एक बार और आजमा लिया जाए। तो I had hope my winning a big prize. क्यों? क्योंकि मेरे मन में होप बंधी हुई थी, मेरे मन में आशाएं और उम्मीद बंधी हुई थी कि विनिंग ए बिग प्राइज में एक बड़ा प्राइज जो है वो जीतूंगा। विनिंग मने जीतना, मैं एक बड़ा प्राइज जीतूंगा। And continue to try my luck again and again. इसलिए मैंने क्या किया, कंटिन्यूड मैंने वेंट ऑन, जारी रखा है ना, टू ट्राई my luck, मैंने अपने भाग्य को, मैंने अपने लक को आजमाने का, अपने किस्मत को आजमाने का, अगेन एंड अगेन मीन्स बार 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 आजमाने का प्रयास किया। पेइंग फिफ्टी पैसेस ईच टाइम। अब मैंने ईच टाइम जितनी बार भी मैंने अटेम्प्ट करने का, गेम खेलने का प्रयास किया और मैंने पचास पैसे प्रत्येक बार में उसको चुकाए।
But every time I got a trifle. Trifle means a thing of small value. लेकिन मैंने क्या कहा कि ट्राइफल मैंने एक छोटी सी चीज़ जिसको हम कहेंगे छोटी सी ए थिंग ऑफ स्मॉल जो कि बहुत ज़्यादा स्मॉल थी और उसकी वैल्यू भी बहुत अधिक कम थी। मैंने प्रत्येक बार एक छोटी सी और तुच्छ वस्तु प्राप्त की जिसकी कीमत बहुत कम थी। At last I was left with only twenty five paise. अब क्या था, अंत में मेरे पास लेफ्ट मने सेव थे केवल मेरे पास, मेरे पास लेफ्ट थे यानी बचे थे विथ ओनली ट्वेंटी फाइव पैसे। अब मेरे पास केवल मात्र ट्वेंटी फाइव पैसे नहीं पच्चीस पैसे ही बचे थे। Again the shopkeeper showed his kindness. अब क्या होता है, एक बार पुनः शॉपकीपर जो दुकानदार होता है, शोड मने दिखाया, प्रदर्शित किया, his kindness अपनी दया मेरी ओर उसने दिखाई। फिर he said, he said I could either play. उसने कहा कि या तो मैं क्या करूं, या तो मैं उसको एक बार पुनः खेलूं, आइदर प्ले, या तो मैं एक बार पुनः खेलूं, और या फिर क्या होगा, वंस मोर विद ट्वेंटी फाइव पैसे, यानी एक बार या तो मैं पुनः ट्वेंटी फाइव पैसे दे करके और अधिक पैसे लगा के एक और गेम को खेलूं, और settle the account then and there. Settle the account then and there का मतलब है finish at once. Finish at once means हाथों हाथ उसका हिसाब में बराबर कर दूं। तो या तो उसका कहना था शॉपकीपर का कि या तो एक बार पच्चीस पैसे और लगा करके वो गेम खेल लें, और नहीं तो फिर क्या करें, और settle the account then and there. Settle the then and there means हाथों हाथ, या तो फिर वह तुरंत उसको सेटल कर दे, उसका हिसाब किताब पूरा कर दे, यानी फिनिश एट वंस, उसका हिसाब किताब पूरा कर दे और काम ख़त्म करे। I played again and the last twenty five paise also disappeared. फिर क्या हुआ कि मैंने वापस खेला और फिर क्या हुआ, ट्वेंटी फाइव पैसे जो थे मैंने उसको भी लॉस्ट कर दिया। वॉज लॉस्ट, ऑल्सो लॉस्ट, डिसअपियर मैंने लॉस कर देना, खो देना। और मेरे पास लास्ट में जो पच्चीस पैसे बचे थे मैंने उसको भी खो दिया। फिर then point number nine, people were looking at me. अब लोग जितने भी वहाँ पर आसपास में खड़े थे वो सब मेरी ओर देखने लगे। Some were laughing at my bad luck. तो उनमें से कुछ व्यक्ति जो थे, लाफिंग माने मेकिंग फन ऑफ मी, यानी मेरी मजाक उड़ाना, मेकिंग फन ऑफ मी, मेरी मजाक उड़ाने लगे। और at my, at my bad luck कि मेरी बुरी किस्मत है, बैड लक माने मेरी बुरी किस्मत पर उनमें से कुछ लोग जो थे मेकिंग फन, मेरी मजाक उड़ाने लग गए, मेरी खिल्ली उड़ाने लग गए। But none showed any sympathy. Sympathy means सहानुभूति, लेकिन उनमें से किसी ने भी मेरे प्रति सिम्पैथी माने सहानुभूति शोड मीन्स नहीं दिखाई, नो नन शोड ने नहीं दिखाई।
भैया and I went to the place where uncle had left us. अब क्या था, भैया और मैं दोनों ही जहाँ पर कि uncle had left us, left मैंने छोड़ करके गए थे जहाँ हमें uncle, and waited for him to return, हम वहाँ पर चले गए जहाँ पर वो अंकल हमें छोड़ करके गए थे, and waited him to return, और हमने उनकी प्रतीक्षा की, वेटेड मैंने प्रतीक्षा की, फॉर हिम टू रिटर्न, उनके वापस लौट आने तक हमने वहीं पर प्रतीक्षा और इंतजार किया। प्रेजेंटली ही केम, प्रेजेंटली मैंने सून ही केम, सून मैंने जल्दी ही, शीघ्र ही वो वापस आ गए। कौन आ गए? रशीद के uncle. He looked at me and said, उन्होंने मेरी ओर देखा, लुक्ड एट मी मेरी ओर देखा, एंड सेड और कहा, Rashid you look upset. Upset मैंने हम कहेंगे अनहैप्पी और हम कहेंगे वरीड, अनहैप्पी और वरीड। तो रशीद, तुम, उसके अंकल ने कहा, रशीद you look upset, तुम बहुत ही अधिक अनहैप्पी और वरीड यानी बहुत ही अधिक दुखी और बहुत ही अधिक चिंतित और परेशान दिखाई देते हो। What is the matter, क्या बात है? Point number ten, I did not say anything, तब मैं कुछ भी नहीं बोला। भैया told him what had happened, तभी भैया जो कि मेरे साथ घर पे सर्वेंट जो काम करते थे, उन भैया ने कहा कि जो घटना घटित हुई थी, what what had happened, जो उनके साथ घटित हुआ था वो उन्होंने अंकल को बताया। Uncle was neither angry nor sad. अब नाइदर नोर मीन्स ना तो ना। अब अंकल जो थे ना, नो, नाइदर एंग्री, न वो क्रोधित ही हुए, और नोर सेड, और न वो दुखी हुई दुखी हुए। He smiled and patted me, patted मने patted, patted and reassured, patted मने रीएश्योर्ड करना, थपथपाया, है ना, पैटेड मने थपथपाना, रीएश्योर्ड करना यानी पूर्ण रूप से वापस आश्वस्त करना। उन्होंने मुझे मेरे अंदर आशाएं जगाए, है ना। तो he smiled and patted me, वो मुस्कुराए और उन्होंने मुझे रीएश्योर्ड किया, मुझे आश्वस्त किया, है ना, आशाएं जताई और मेरी पीठ थपथपाई। पैटेड मैंने पीठ थपथपाना। He took me to a shop and bought me beautiful umbrellas. तो he took me to a shop, वो मुझे एक शॉप पे ले गए, एंड बोट मी, और मेरे लिए खरीदा। वो मुझे शॉप पे ले गए और मेरे लिए क्या खरीदा? ए ब्यूटीफुल अम्ब्रेला, एक बहुत ही सुंदर सी अम्ब्रेला उन्होंने मेरे लिए खरीदी। बिस्किट्स, कुछ बिस्किट खरीदे, एंड स्वीट्स, कुछ मिठाइयाँ खरीदी, and some other little gifts, और कुछ दूसरे छोटे छोटे से जो गिफ्ट थे, जो उपहार थे, वो उन्होंने मेरे लिए खरीदे। Then we return home, और इसके बाद फिर हम क्या हुए, हम घर वापस लौट आए।
Page number 103 and point number 11. Back home, अब जब हम वापस घर लौट करके आए, uncle told me that the lucky soap man had made a fool of me. तभी उन्होंने ये मुझे बताया कि वो वो व्यक्ति जो कि क्या थे, Uncle told me that the lucky soap man, कि जो भाग्य को आजमाने वाला जो सोपमैन था, had made a fool of me, कि उसने मुझे क्या बनाया, फूल बनाया, मुझे मूर्ख बनाया। Means fool of me means cheated me, मुझे ठग लिया, उसने मुझे बेवकूफ़ और मूर्ख बनाया, है ना। No no uncle I said, नहीं, मैंने कहा नहीं uncle, it was just my bad luck. तो उसने कहा, रशीद ने कहा कि नहीं, ये तो मेरे बैड लक थे, ये तो मेरी बुरी किस्मत थी, मेरे बुरे भाग्य था। No my boy said uncle, तभी अंकल ने कहा नो माई बॉय, नहीं मेरे लड़के, नहीं मेरे बेटे, it was neither good luck nor bad luck, यह नहीं गुड लक था, ये नहीं तुम्हारा गुड लक मीन्स तुम्हारा सौभाग्य था, नोर बैड लक और नहीं तुम्हारा दुर्भाग्य था। But uncle I said I saw an old man getting a clock and a boy getting two or three costly things. But uncle, लेकिन अंकल, I said मैंने कहा, I saw an old man, मैंने एक ओल्ड मैन को देखा, गेटिंग ए क्लोक, गेटिंग माने वन ए क्लोक, जिसने एक क्लोक जीती थी, and and a boy getting two or three costly things, और एक छोटे से लिटिल बॉय ने जो कि मेरे से कुछ ज़्यादा छोटा था, वन टू और थ्री कॉस्टली थिंग्स, उसने दो और तीन चीज़ें खरीदी थी जो कि क्या थी, कॉस्टली थिंग्स थी, वेरी एक्सपेंसिव आर्टिकल्स थे। आर्टिकल्स मीन्स वस्तु, और जो वस्तुएं जो थी जो उस लिटिल बॉय ने जीती थी वह बहुत ही एक्सपेंसिव कीमती थी। You don't know child uncle said, तभी अंकल ने कहा कि you don't know child, मेरे बच्चे तुम नहीं जानते। They were all friends of the shopkeeper, वे सारे फ्रेंड्स जो हैं उस शॉपकीपर के सारे फ्रेंड्स हैं, वो उसके मित्र हैं। They were playing tricks to attempt you to try your luck. They were playing tricks, tricks मने चालाकियाँ चलना, वो तुम्हारे साथ क्या खेल रही हैं, तुम्हारे साथ चालाकियाँ चल रही हैं, चाल चल रही हैं। To attempt you to try your luck, attempt मने हाँ, सॉरी टू टेम्प्ट, टेम्प्ट मने अट्रैक्ट करना, तुम्हें अपनी ओर वो क्या करना चाहते हैं, आकर्षित करना चाहते हैं। अटेम्प्ट मने अट्रैक्ट करना, आकर्षित करना। टू ट्राई योर लक, जिससे कि क्या करो, टू ट्राई योर लक, तुम अपने लक को, अपने भाग्य को, अपने किस्मत को आजमाने का प्रयास करो।
वो तुम्हें आकर्षित करना चाहते हैं। They wanted your money and they got it. वो क्या चाहते हैं? वे तुम्हारी मनी को प्राप्त करना चाहते हैं जो कि तुम्हारे पास मनी थी। एंड they got it, और उन्होंने उसको प्राप्त कर लिया। Now forget about it. अब वो अंकल कहते हैं कि अब तुम क्या करो, इन सब बातों को भूल जाओ। Now forget about it, जो बातें हुई थी, जो तुम्हारे साथ घटना घटित हुई, तुम उस घटना को अब भूल जाओ। And don't and don't tell and don't tell anybody of your bad luck. और किसी को भी अपने इस bad luck, bad luck means तुम्हारा जो ये दुर्भाग्य रहा था इस गेम को खेलने में, उस गेम को, उस दुर्भाग्य को किसी को नहीं बताना। फिर if your bad और of your bad luck और your foolishness, तुम्हारे ये बैड लक जिसके द्वारा तुमने गेम खेल करके ये सारा कार्य किया, तुम अपने इस बैड लक को don't tell anybody, किसी को भी मत बताना। और your foolishness, foolishness माने तुम्हारी जो ये मूर्खता, तुमने इस गेम को खेलने में तुम्हारे द्वारा एक प्रयास किया जाना, one attempt, second attempt, third attempt और फोर्थ अटेम्प्ट, इस प्रकार के तुम्हारे द्वारा जो अटेम्प्ट किए गए, जो प्रयास किए गए और तुम्हारे अंदर बहुत कुछ ज़्यादा और कुछ अच्छा प्राप्त करने की जो तुम्हारे अंदर लालसा थी, अब इस प्रकार का प्रयास आगे कभी भी मत करना। ये फुलिशनेस, ये मूर्खता भरी बात जो तुमने की, अब तुम इस भाग्य को वापस कभी मत आजमाना। और अपने तुम्हारे इस बैड लक को, जो कि तुम्हारा दुर्भाग्य था, इस दुर्भाग्य को और फुलिशनेस, तुम्हारे इस मूर्खता भरी बात को एनीबडी टेल, किसी को भी मत बताना और किसी, किसी को भी अपनी इस बात को शेयर मत करना। तो मैं आशा करती हूँ कि आपको A Game of Chance, यानी एक इस प्रकार का गेम जिसमें अवसर को प्राप्त किया जाना, तो इसका पार्ट फर्स्ट और पार्ट सेकंड, यानी यहाँ तक कि मैं ये कहूँगी कि लेसन की पूरी स्टोरी आपको अच्छी तरीके से समझ आ गई होगी। तो आप एक बार इसे वापस रीड करेंगे और, और नेक्स्ट डे हम पढ़ेंगे नेक्स्ट चैप्टर। Thank you.